हेलो दोस्तों, सभी को नमस्कार। PRAKASH SIR HINDI YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। साथियों, इस वीडियो में आज हम REET MAINS RESULT 2023 के बारे में चर्चा करेंगे। रिजल्ट में इतनी देरी क्यों, इसके जान इसके जाने चार कारण। साथियों, रिजल्ट में इतनी देरी क्यों हो रही है, इसके हम इस वीडियो में चार कारण जानेंगे। दोस्तों, वो कौन-कौन से चार कारण हैं जिनकी वजह से REET MAINS RESULT जारी नहीं हो पा रहा है, इतना समय लग रहा है। साथियों, चैनल पर आप नए हैं तो चैनल से जुड़ें, सब्सक्राइब करें और ध्यानपूर्वक ध्यान से वीडियो देखें सुनें, ताकि हमारा ये कंफ्यूज दूर हो कि REET MAINS RESULT में इतनी देरी क्यों हो रही है। साथियों, अधीनस्थ बोर्ड के अध्यक्ष ने कुछ दिन पहले कहा था कि अप्रैल लास्ट तक REET MAINS RESULT जारी कर दिया जाएगा, लेकिन उसके बाद में कुछ दिन बाद में ही अधीनस्थ बोर्ड के अध्यक्ष ने फिर अपने बयान में कहा कि रिजल्ट में देरी हो सकती है, हो रही है, मई में रिजल्ट जारी किया जा सकता है। उन्होंने फिर से अपनी ओर से संभावना बताई थी। लेकिन साथियों, REET MAINS RESULT 2023 में इतनी देरी क्यों हो रही है, इसके हम इस वीडियो में चार कारण जानते हैं। दोस्तों, इसका पहला कारण है, आपको पहले से ही विदित है कि रीट लेवल फर्स्ट व लेवल सेकंड दोनों में पहले से ही विवाद चल रहा था। हाई कोर्ट में ये विवाद चल रहा है, ये इसका पहला कारण है। लेकिन इतना मुख्य कारण नहीं है कि REET MAINS RESULT जारी होने में रीट लेवल फर्स्ट और सेकंड का विवाद इसको कहीं ना कहीं नुकसान पहुंचा रहा है। लेकिन दोस्तों, जो इसका दूसरा कारण है वो हम जानते हैं कि REET MAINS RESULT में देरी क्यों हो रही है। इसका दूसरा कारण सबसे प्रमुख कारण है साथियों, रीट एग्जाम, REET MAINS exam होने के बाद में अधीनस्थ बोर्ड की ओर से आपत्तियां मांगी गई थी, जिसमें रीट लेवल फर्स्ट और रीट लेवल सेकंड के सभी विषयों में सड़सठ या अड़सठ हज़ार के लगभग आपत्तियां दर्ज हुई थी, जिसमें अधीनस्थ बोर्ड के अध्यक्ष ने भी अपने दूसरे बयान में कहा था कि अब अप्रैल लास्ट तक रिजल्ट जारी नहीं हो सकता, क्योंकि आपत्तियां ज़्यादा दर्ज हुई है, उनका निपटारा करने में समय लगेगा और उसके बाद में ही रिजल्ट जारी होगा। तो साथियों, इसका दूसरा कारण है आपत्तियां।
साथियों, आपत्तियां अधिक आने से अधीनस्थ बोर्ड को रिजल्ट जारी करने में देर लग रही है, समय लग रहा है। लेकिन साथियों, आपत्तियां दर्ज होना और इतनी अधिक संख्या में दर्ज होना कोई मुख्य कारण नहीं है कि रिजल्ट जारी नहीं हो सकता, क्योंकि साथियों इतनी ज़्यादा आपत्तियां भी नहीं लगी हैं और इतना समय भी इनके ऊपर नहीं लग सकता कि इनके कारण ही रिजल्ट में इतनी देरी हो सकती है। लेकिन हाँ, ये अवश्य है कि REET MAINS RESULT में जो देरी हो रही है उसमें एक प्रमुख कारणों में से एक कारण है। साथियों, दूसरा इसका प्रमुख कारण यदि हम जानते हैं, तीसरा कारण हम जानते हैं साथियों कि पेपर में राजस्थानी भाषा के प्रश्न पूछे गए थे, हर पेपर में सात आठ प्रश्न पूछे गए थे। तो साथियों, REET MAINS पेपर में जो सात आठ क्वेश्चन राजस्थानी भाषा के पूछे गए थे उनके ऊपर कोर्ट में रिट लगी हुई है कि राजस्थानी भाषा के प्रश्न इसमें नहीं पूछा जाना चाहिए था। दोस्तों, आपने न्यूज़ के माध्यम से भी ये सूचना पढ़ी होगी, जानी होगी कि राजस्थानी भाषा के जो प्रश्न पूछे गए थे उनको लेकर के कोर्ट में REET MAINS के रिजल्ट के ऊपर दोस्तों रिट लगी है। लेकिन कोर्ट की ओर से रिजल्ट जारी होने पर किसी प्रकार की कोई रोक नहीं लगाई है, केवल 12 मई तक। साथियों, 12 मई तक अधीनस्थ बोर्ड से कोर्ट ने केवल जवाब मांगा है कि राजस्थानी भाषा के प्रश्न आपने किस आधार पर पेपर में रखे हैं। तो दोस्तों, 12 मई तक अधीनस्थ बोर्ड कोर्ट को जवाब देगा कि हम किस आधार पर REET MAINS के पेपर में राजस्थानी भाषा के प्रश्नों को जोड़े थे। साथियों, रीट के रिट के अंदर कहा गया है, कोर्ट में जो रिट लगी है उसमें कहा गया है कि राजस्थानी भाषा एक आधिकारिक भाषा नहीं है, इसको संविधान की आठवीं अनुसूची में नहीं जोड़ा गया है, तो फिर REET MAINS के पेपर में सात से आठ प्रश्न क्यों जोड़े गए। साथियों, कोर्ट अधीनस्थ बोर्ड से जवाब मांगा है, 12 मई तक जवाब दिया जाएगा। उसके बाद में कोर्ट क्या फैसला लेता है और क्या फैसला नहीं लेता है, लेकिन उससे पहले जो रिजल्ट है उसकी जो प्रक्रिया है वो प्रक्रियाधीन रहेगी, अर्थात प्रक्रिया चलती रहेगी, इससे कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। लेकिन साथियों, ये अवश्य है कि कोर्ट इसके ऊपर क्या फैसला लेता है उसके बाद में ही समय बताएगा कि रिजल्ट किस प्रकार से बनता है और रिजल्ट में क्या होता है। लेकिन दोस्तों, ये एक प्रमुख कारण है कि रिजल्ट में इसकी वजह से भी देरी हो रही है। साथियों, अब हम जानते हैं चौथा कारण, REET Mains Result में जो देरी हो रही है, इसका चौथा सबसे प्रमुख कारण है साथियों कि आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड दोस्तों एग्जाम हुई थी। अब आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड की तो रिजल्ट जारी हो रहे हैं, आठ दस रिजल्ट जारी हो चुके हैं साथियों, लेकिन सेकंड ग्रेड की अभी तक सभी पेपरों की आंसर की जारी नहीं हो पाई है। केवल चार पेपर ही ऐसे हैं जिनकी की जारी हुई है। इसके बाद में सेकंड ग्रेड की जो अन्य पेपरों की की थी आरपीएससी की ओर से अभी तक जारी नहीं की गई है। इसका क्या कारण है ये तो आपको ही पता है, क्योंकि भर्ती में कुछ इसी प्रकार के कार्य हुए थे जो कि आपको विदित है कि पेपर किस प्रकार से कहाँ पर मिल रहे थे, किस बस में मिल रहे थे, कितने लोग एक बस के अंदर सवार थे, तो मैटर चल रहा है। तो दोस्तों आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड रिजल्ट और सेकंड ग्रेड रिजल्ट है, ये इसका प्रमुख कारण है। यदि फर्स्ट ग्रेड रिजल्ट और सेकंड ग्रेड रिजल्ट रीट से पहले जारी कर दिए जाते हैं, इनमें ज्वाइनिंग दे दी जाती है, तो फिर रीट का रिजल्ट और रीट में जो ज्वाइनिंग होगी उससे रीट वाले स्टूडेंट्स को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, क्योंकि जिस कैंडिडेट का फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड और रीट तीनों में एग्ज़ाम दी है और किसी भी फर्स्ट ग्रेड में या सेकंड ग्रेड में सिलेक्शन होता है उसका रीट में भी हो जाता है, तो यदि पहले वो फर्स्ट ग्रेड या सेकंड ग्रेड में सिलेक्शन होता है और उसमें ज्वाइनिंग लेता है, तो उधर रीट में साथियों उसकी जो पोस्ट है वहाँ पर वो खाली रह जाएगी और रीट वाले, रीट वाले विद्यार्थी को उसका फ़ायदा मिल जाएगा। साथियों आपको विदित है कि उपेंद्र यादव ने भी अपने बयान में कहा था, उन्होंने भी सरकार से गुजारिश की थी कि आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड का जो रिजल्ट है वो पहले जारी किया जाना चाहिए। फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड के अंदर पहले ज्वाइनिंग दी जानी चाहिए, उसके बाद में रीट में ज्वाइनिंग दी जानी चाहिए, ताकि किसी भी प्रकार से यदि फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड में यदि किसी कैंडिडेट का सिलेक्शन होता है और उसका रीट में भी सिलेक्शन होता है, तो वहाँ पर रीट में जो सीट खाली रहेगी उसका फ़ायदा दूसरे कैंडिडेट को मिलना चाहिए, ताकि किसी एक घर में भविष्य का उजाला हो सके। तो साथियों ये चार कारण थे जिसमें सबसे ज़्यादा प्रमुख कारण है आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड का परिणाम। दोस्तों यदि ये जारी होते हैं और पहले फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड में ज्वाइनिंग दे दी जाती है तो अवश्य रीट के अभ्यर्थी को इसका फ़ायदा मिलेगा। दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल से जुड़ें। दोस्तों, रीट के जितने भी हमारे से संबंधित कैंडिडेट हैं उनके पास इस वीडियो को अवश्य शेयर करें। साथियों, ये जो चार प्रमुख कारण थे रीट मेंस रिजल्ट में देरी होने के, वो मैंने आपको बताए। हो सकता है आप इनके ऊपर विश्वास करेंगे। दोस्तों, धन्यवाद।